जय माता दी मित्रों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कन्या राशि के बारे में। 25 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा, रविवार से लेकर अगले सप्ताह के शनिवार तक का समय। आज की इस वीडियो में जानेंगे साथ ही कि शुक्र के सिंह राशि से कन्या राशि में आने का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा। शुक्र जो कि 23 अक्टूबर को राशि परिवर्तन कर चुके हैं, आपकी राशि से पहले बारहवें स्थान में चल रहे थे, लेकिन अब आपकी राशि में आ चुके हैं, कन्या राशि में है, आपके प्रथम भाव में है। अब से लेकर 17 नवंबर तक शुक्र अपनी नीच राशि में रहेंगे। कन्या राशि शुक्र की नीच राशि होती है। यहाँ से शुक्र की सातवीं दृष्टि आपके सप्तम भाव पर पड़ेगी। शुक्र जो कि आपके भाग्य स्थान के नवम भाव के स्वामी हैं, धन के स्वामी हैं, आपके दूसरे भाव के स्वामी शुक्र हैं। शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए किस तरह के प्रभाव डालने वाला है, साथ ही जानेंगे 25 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के मध्य में कौन से दिन आपके लिए शुभ हैं, कौन से दिन अशुभ हैं, और विस्तार से बात करेंगे आपके स्वास्थ्य, व्यापार, नौकरी, शिक्षा, प्रेम संबंध, संतान, शेयर सट्टे, लॉटरी, वैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन के बारे में कि 25 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं शुक्र के राशि परिवर्तन की। शुक्र का राशि परिवर्तन कन्या राशि वालों के लिए बेहद भाग्यशाली है, क्योंकि शुक्र आपके भाग्य के स्वामी हैं, धन के स्वामी हैं। शुक्र का मजबूत होना कन्या राशि वालों के लिए बेहद फायदेमंद है। भले ही शुक्र आपकी राशि में है, अपनी नीच राशि में है, लेकिन शुक्र आपके प्रथम स्थान में है। शुक्र की सातवीं दृष्टि आपके व्यापार कारोबार को मजबूत करने वाली है। खास तौर पर आपको अपने व्यापार से अब बड़ी मात्रा में धन दौलत दिलाने वाली है। अब से लेकर 17 नवंबर तक शुक्र आपके पारिवारिक सुखों को बढ़ाएंगे, घर में मांगलिक कार्य तक करवाएंगे, भाग्य में वृद्धि करेंगे, ज्ञान में वृद्धि करेंगे, धार्मिक कामों में आपकी रुचि बढ़ेगी और पारिवारिक रिश्तों में मिठास आएगी। घर में कोई शुभ काम हो सकता है। बहुत अच्छा समय है। धन में वृद्धि करेंगे, आर्थिक स्थिति को मजबूत करेंगे, कामकाज की स्थिति को मजबूत करेंगे और 17 नवंबर तक बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देंगे। बात करें 25 अक्टूबर से 31 अक्टूबर कौन से दिन शुभ हैं, कौन से दिन अशुभ हैं। सबसे पहले 25 रविवार का दिन बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। उसके बाद 26-27 को कुछ भागदौड़ बढ़ सकती है, कुछ मानसिक चिंताएं बन सकती हैं, लेकिन धन की स्थिति मजबूत रहेगी। इस समय में अनावश्यक खर्चों से बचें। इसके बाद 28, 29, 30 बहुत ही ज़्यादा लाभदायक दिन रहेंगे और फिर 30 दोपहर से 31 तक, इन दो दिनों में शुक्रवार दोपहर से 31 तक आपको कुछ सावधानी रखनी है। दोस्तों, अब बात करें विस्तार से। कन्या राशि वालों की सेहत इस समय में अच्छी रहेगी। बुध की स्थिति मजबूत बनी हुई है, आपकी राशि से दूसरे स्थान में है, मित्र राशि में है, बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है। व्यापार की बात करें तो बृहस्पति देव की अपार कृपा आपको मिलने वाली है, धन दौलत प्राप्त होने वाली है। नौकरी की बात करें तो सभी ग्रह आपके फेवर में हैं। कार्य क्षेत्र पर सफलता मिलेगी, नौकरी के हालात अच्छे रहेंगे। आने वाले अगले सात आठ दिनों में आपको शुभ समाचार ही मिलेंगे। बात करें आपकी शिक्षा, प्रेम संबंध, संतान, शेयर सट्टे लॉटरी की, तो शनिदेव की कृपा से आपके सभी अधूरे काम बनेंगे। शिक्षा में, पढ़ाई लिखाई में मन लगेगा। प्रेम संबंधों के लिए समय ठीक रहेगा। बच्चों की ओर से आपको किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी और शेयर सट्टे लॉटरी में भी बड़ा प्रॉफिट अगले सात आठ दिनों में मिल सकता है। निवेश से आपको लाभ होगा। बात करें आपके वैवाहिक जीवन की, वैवाहिक जीवन के लिए स्थिति शुभ बनी हुई है। पारिवारिक जीवन की बात करें तो कुछ अनावश्यक खर्च पड़ सकते हैं। अपनों का साथ मिलेगा, बस आपको बोलचाल में सावधानी रखनी होगी। इन दिनों में शुक्र बीज मंत्र का जाप जरूर करें। शुक्रवार को दूध का दान करें। मां लक्ष्मी की ज्यादा से ज्यादा आराधना करें। समय आपके लिए बेहतरीन रहेगा। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जय माता दी जरूर लिखें।